Hello everyone, welcome to our YouTube channel Education Wire. Today we are going to talk about the poem named Fra Lippo Lippi by Robert Browning. So Robert Browning की ये जो पोएम है ड्रामेटिक मोनोलॉग पे बेस्ड है, ब्लैंक वर्स में लिखी गई है, आयम्बिक पेंटामीटर यूज़ किया गया है एंड साथ ही ये 1855 में पब्लिश हुई है मैन एंड विमेन नाम की कलेक्शन में। इस पोएम में आर्टिस्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी शो की गई है, रियल आर्ट दिखाई गई है कि कैसे एक आर्टिस्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो ट्रू चीज़ें शो करे, जो चीज़ जैसी है उसी चीज़ को वैसे ही शो करे, ऐसा कहा जा सकता है। रियल आर्ट शो की गई है। सो, ये पोएम browning के आइडियाज़ लाइफ को लेकर, आर्ट को लेकर, साथ ही ideal and reality, religion and morality, इन सब चीज़ों पर बेस्ड है। तो Fra Lippo Lippi was an actual monk who lived in fifteen century and he was a painter also. So ये पोएम स्टार्ट होती है कि fra lippo lippi को पकड़ लेते हैं पुलिस वाले आधी रात को और वो पुलिस को आंसर करता है बचने के लिए कैसीनो डे मेडिसी को जानता है वो, ऐसा वो आंसर करता है, काइंड ऑफ उनके लिए वो काम करता है। तो जैसे ही वो ये बात सुनते हैं तो वो कैसीनो डे मेडिसी का नाम जैसे ही सुनते हैं वो एकदम से दूर हो जाते हैं क्योंकि कैसीनो डे मेडिसी का नाम बहुत चलता है। वो उससे पूछते हैं कि वो मंक है लेकिन इस तरह आधी रात को क्यों घूम रहा है। तो अब वो आंसर करता है, अपनी मोनेस्टिक लाइफ के बारे में बताता है कि वो मोनेस्ट्री में रहता है और वो यहाँ से जा ही रहा था तो तभी वो आप लोगों ने उसे पकड़ लिया, ऐसा वो आंसर करता है। तो मोनेस्टिक लाइफ के बारे में भी डिस्कस करता है और वो बताता है कि उससे सुपीरियर लोग जो हैं वहाँ पर वो उसे फ्रीडम नहीं देते। वो ये भी बताता है कि वो ऑर्फन था और उसे खाना और रहने की जगह चाहिए थी, इसलिए उसे मोनेस्ट्री में रहना पड़ता है। उसके पास आर्ट है, वो चित्रकला में माहिर है, जो भी चीज़ें उसे अच्छी दिखती हैं वो उसे पेंट कर देता है। वो बताता है कि उसकी रियलिस्टिक आर्ट को प्रेज नहीं किया गया, बस उसे इंसिस्ट किया गया कि वो सेंट्स की, गॉड की इमेजेस को बनाए, ना कि एवरीडे लाइफ की रियलिटी को। बट lippo यहाँ हर उस चीज़ को पेंट करता है जो कि रियल है, चाहे वो कैसी भी हो। वो एक ऑर्डिनरी लाइफ में जो भी चीज़ें हैं, चाहे वो पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, जो लाइफ की रियलिटी है उन्हीं सब चीज़ों को वो पेंट करना चाहता है। लेकिन इस चीज़ की परमिशन उसे नहीं मिली हुई क्योंकि वो मोनेस्ट्री में रहता है और वो मोनेस्ट्री के लोग चाहते हैं कि वो चर्च से रिलेटेड, गॉड से रिलेटेड चीज़ें ही पेंट करे। lippo कहता है कि एक पेंटर सोल दिखा सकता है बॉडी को रिप्रेजेंट करके। वो कहता है कि simple ब्यूटी एक बेस्ट चीज़ है गॉड ने जो इन्वेंट की है। वो कहता है कि एक ट्रू आर्टिस्ट वो होता है जो इक्वल अटेंशन दे बॉडी को, साथ ही साथ सोल को भी। वो एक प्योर और रियल पिक्चर पेंट करना चाहता है जिसमें eyes, hope, fear, sorrow, joy सब कुछ परफेक्ट तरीके से रियल शो किया जाए।
वो आगे बताता है कि इस चीज़ पर कॉन्फ्लिक्ट होता है उसका और मोनास्ट्री के लोगों के साथ कि वो चीज़ों को ऐसे पेंट करना चाहता है जैसे कि वो रियल है, but his masters insist him to paint life from a moral perspective. उसके जो मास्टर्स हैं वो चाहते हैं कि ये मोरल पर्सपेक्टिव से चीज़ों को पेंट करे जिससे लोगों को कुछ सीखने को मिले, कुछ शिक्षा मिले। वो एक क्वेश्चन यहाँ पर क्रिएट करता है और कहता है whether it is better to paint things as they are और to try to improve upon God's creation. कहता है कि एक आर्टिस्ट को वो पेंट करना चाहिए जैसे कि चीज़ें हैं, या फिर जो भगवान ने बनाई है उसमें भी इम्प्रूवमेंट दिखा देना चाहिए। वो कहता है कि एक आर्टिस्ट के पास वो पावर है कि वो उन चीज़ों पर न्यू लाइट डाले जो कि लोग फॉर ग्रांटेड लेते हैं, जो कि लोग डीपली नहीं सोचते, जिसके बारे में अगर वो अपने पिक्चर्स में, अपनी आर्ट में वो दिखा दे तो लोग उस चीज़ को समझेंगे। वो शो करता है कि how his masters ruin his purpose of art. उसके जो मास्टर हैं उसका पर्पस ऑफ आर्ट कैसे र्यून कर रहे हैं, कैसे बेकार कर रहे हैं, वो ये चीज़ शो करता है, उनको बताता है। वो आगे अपना प्लान बताता है कि how he will satisfy both his master and himself. तो वो ये प्लान बताता है कि वो आगे चलकर अपने मास्टर और ख़ुद को सेटिस्फाई कैसे करेगा। वो एक पेंटिंग बनाता है, कहता है कि इस पेंटिंग में गॉड, वो एक गॉड को बनाएगा और साथ ही गॉड को भी शो करेगा, साथ में सेंट्स को भी शो करेगा, मंक्स को भी शो करेगा, एंड लाइक मोरल पर्पस इस तरीके से वो पेंटिंग बनाएगा जिसमें मोन-, जैसा कि मोनेस्ट्री चाहती है, लोग चाहते हैं कि चर्च से रिलेटेड बनाएँ, मोरल चीज़ों पे बेस्ड बनाएँ, बट साथ ही उस पेंटिंग के कॉर्नर में खुद को रिप्रेजेंट करेगा। Then it shows the unavoidable collision between subjectivity and objectivity. यहाँ पर वो साइड में खड़ा होकर फुलिश चीज़ों की तरफ देखेगा, ऐसा वो पिक्चर में शो करेगा कि सब कुछ परफेक्ट तरीके से चल रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं एक इंसान ऐसा है जो इधर उधर देख रहा है, फुलिश चीज़ों की तरफ, अननेसेसरी चीज़ों की तरफ देख रहा है। तो कोलाइजन दिखाएगा सब्जेक्टिविटी और ऑब्जेक्टिविटी के बीच में, मतलब रियलिटी दिखा दी कि गॉड है, सब कुछ है, लेकिन साइड में कहीं ना कहीं वो खुद भी खड़ा है और जो कि इन सारी मोरल चीज़ों पे ध्यान नहीं दे रहा, इधर उधर देख रहा है। सो, उसका कहना था an artist should be truthful and realistic. He should not ignore any aspect physical और स्पिरिचुअल इन his painting. कुछ भी उसे मिस नहीं करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसको पेंट किया गया है पेंटर्स के द्वारा और लोगों ने उस पेंटिंग के बाद उन चीज़ों को नोटिस करना स्टार्ट किया है। So this was a true function of art according to him.
सो अकॉर्डिंग टू हिम ये एक आर्टिस्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो वो कि वो किसी चीज़ में अगर interest दिखाता है तो उसको रियल तरीके से शो करे। सो, सबसे पहले उसने स्टार्ट किया मैन के फेसेस बनाना अपनी बुक्स पे और बेंचेस पे, फ्लोर पे, डोर पे, ये सारी चीज़ें वो पेंट करने लगा। लेकिन मंक्स जो है उससे इरिटेट हो गए और उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि इस बच-, इस बॉय को यहाँ से बाहर निकाल दिया जाए। लेकिन फिर कुछ लोगों ने बोला कि क्यों ना इसके टैलेंट को यूज़ किया जाए। उन्होंने उस बॉय को एनकरेज किया कि तुम पेंटिंग कंटिन्यू करो, लेकिन इस पेंटिंग में चर्च को दिखाओ, प्रेयर्स को दिखाओ। कुछ मंक्स ने उसे अप्रिशिएट भी किया उसकी ड्राइंग के लिए, उसकी ड्राइंग फॉर रियलिज्म एंड उसको प्रेज भी किया कि बहुत अच्छी पेंटिंग करते हो। तो अब जो उसने रास्ता निकाला है कि वो दोनों चीज़ों को सेटिस्फाई करेगा, मोनेस्ट्री के लोगों को भी और ख़ुद को भी, एक ऐसी पेंटिंग बनाकर जिसमें गॉड को भी दिखाएगा और ख़ुद वहाँ साइड में कॉर्नर में खड़ा होकर फुलिश चीज़ों की तरफ देखेगा। सो, वो जानता था कि एक ब्यूटीफुल पिक्चर होने वाली है ये, और वो सबको जो वॉचमैन थे जिनको अपनी लाइफ स्टोरी बताता है उस, उसके बाद उन्हें गुड बाय कहता है और वहाँ से जाने की तैयारी करता है। और जब वो उसे लाइट दे रहे होते हैं टॉर्चेस की हेल्प से, तो वो कहता है कि उसे उनकी टॉर्च की need नहीं है, वो आप इजीली अपना रेजिडेंस ढूंढ लेगा और वो जा सकता है। So this was the end. I hope you guys understand. If you understand, hit like, share it and subscribe it. Thank you.